टीपी नगर पुलिस ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बड़े पैमाने पर खपाई जा रही नकली करेंसी का खुलासा किया है। पुलिस ने एक लाख सत्तानवे हजार की जाली करेंसी के साथ एक युवक को गिरफ्तार कर लिया है। सीओ ब्रह्मपुरी अमित कुमार राय ने बताया कि पुलिस ने एक सूचना पर कार्रवाई करते हुए वेद व्यासपुरी से मूल रूप से बुलंदशहर निवासी सुनील कुमार को गिरफ्तार किया। आरोपी के कब्जे से एक लाख सत्तानवे हजार की नकली करेंसी बरामद की गई। बरामद हुए नकली नोट 100, 200 और 500 की शक्ल में थे। इसी के साथ आरोपी के पास से पाँच पाँच सौ रुपए की पचास हजार की असली करेंसी भी बरामद की गई। पूछताछ के दौरान आरोपी ने बताया कि वह पिछले चार महीने से अपने साथी श्रीकांत उर्फ कालीचरण के साथ मिलकर नकली करेंसी छाप रहा था। पुलिस के मुताबिक आरोपी अब तक भारी मात्रा में नकली करेंसी मार्केट में खपा चुके हैं। सीओ ब्रह्मपुरी ने बताया कि इन दिनों आरोपी और उसका साथी नोएडा में एक मकान में किराए पर रह रहे थे। आरोपी की निशानदेही पर नोएडा स्थित उनके मकान पर छापा मारा गया, जहां से पुलिस को नोट छापने का प्रिंटर और भारी मात्रा में अधछपी नकली करेंसी और करेंसी में प्रयोग किए जाने वाले कागज बरामद हुए। पुलिस के मुताबिक आरोपी के फरार साथी की तलाश की जा रही है।
एक बजे के आसपास एक व्यक्ति की गिरफ्तारी टीपी नगर थाने में की गई। इसके पास से एक लाख सत्तानवे हज़ार फेक करेंसी और पचास हज़ार असली मुद्रा बरामद हुई है। इस व्यक्ति का नाम सुनील है। इसकी गिरफ्तारी की गई है। एक इसका सहयोगी श्रीकांत जो फरार है, उसकी गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है। संबंधित धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है और आवश्यक विधिक कार्रवाई।